राजनीति विज्ञान विषय में आज हम प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, सहायक अध्यापक नागरिक शास्त्र, सहायक अध्यापक सामाजिक विज्ञान और ऐसे सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। ये सभी प्रश्न परीक्षा की दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण है। पहला बहुविकल्पी प्रश्न है, किसी समाज में समानता का अर्थ है। इसके विकल्प हैं अवरोधों की कमी, विशेषाधिकार का ना होना, प्रतिस्पर्धा का ना होना, सामाजिक वर्गों का अभाव। वही समाज समानता पर आधारित होता है जहां पर किसी वर्ग को विशेषाधिकार नहीं होते हैं। यहाँ पर विकल्प ख सही है। हम जानते हैं कि भारत में जब देसी रियासतों का विलय किया गया था तो उसमें राजाओं को विशेष अधिकार देकर भारत में विलय कराया गया था। इसे प्रीवी पर्स कहा जाता था। लेकिन जब इंदिरा गांधी की सरकार बनी थी तो उन्होंने प्रीवी पर्स को समाप्त किया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सिद्धांत जॉन रॉल्स के वितरक न्याय पर आधारित है? यानी कि वह कौन सा सिद्धांत है जिसमें जॉन रॉल्स का डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस देखने को मिलता है? इसके विकल्प हैं स्वतंत्रता, समानता, विभेद का सिद्धांत, हकदारी। इसका सही उत्तर है विभेद का सिद्धांत या principle of difference. Difference theory पर ही जॉन रॉल्स ने अपना न्याय का सिद्धांत दिया था। यहाँ पर जो हकदारी का सिद्धांत है वह रॉबर्ट नॉजिक का है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक विधि के शासन से घनिष्ठ संबंध रखता है? यानी कि वह कौन सा है जिसका संबंध रूल ऑफ लॉ से है? इसके विकल्प हैं मार्शल लॉ यानी कि सैनिक विधि, न्यायिक सर्वोच्चता, जुडिशियल सुप्रीमेसी, शक्ति पृथक्करण, सेपरेशन ऑफ पावर, संविधानवाद, कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। जब हम विधि के शासन को देखते हैं तो विधि का शासन, विधि के शासन का सीधा संबंध संविधानवाद यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म से होता है। यहाँ पर विकल्प घ सही है और विधि का शासन ब्रिटेन में चलता है। यहाँ पर जो शक्ति पृथक्करण का सिद्धांत है वह अमेरिकी शासन व्यवस्था पर आधारित है। अगला प्रश्न है, गांधी जी के विकेंद्रीकृत स्वराज्य में शक्तियों की स्थिति है, यानी कि गांधी जी ने जो डिसेंट्रलाइजेशन की प्रोसेस बताई थी और उन्होंने एक ऐसे स्वराज की स्थापना की थी जिसमें सभी लोगों को भागीदारी करने का मौका मिले, तो इसमें शक्तियों की स्थिति क्या थी? इसके विकल्प हैं एक समान शक्ति, ऊपर से नीचे की ओर, नीचे से ऊपर की ओर, कभी नीचे तो कभी ऊपर, दोनों प्रकार से। गांधी जी के विकेंद्रीकृत स्वराज में जो शक्तियां थी वे नीचे से ऊपर की ओर प्रवाहित होती हैं। यहाँ पर विकल्प ग सही है। अगला प्रश्न है, जे एस मिल के बारे में किसने कहा कि वह खोखली स्वतंत्रता और अमूर्त व्यक्तित्व का प्रवक्ता है? इसके विकल्प हैं T H Green, Laski, Barker, Taylor. इसका सही उत्तर है टी एच।
इसका सही उत्तर है बारकर। बारकर ने कहा था कि जो जे एस मिल है वह खोखली स्वतंत्रता और अमूर्त व्यक्तित्व का प्रवक्ता है। विकल्प ग सही है। अगला प्रश्न है, छठा प्रश्न, राज्य को व्यक्ति के उन कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए जो आत्मगत हैं, परंतु उन कार्यों में हस्तक्षेप कर सकता है जो विषयगत हो। यह कथन किस विचारक का है? इसके विकल्प हैं Jeremy Bentham, Karl Marx, J S Mill, T H Green. हम जानते हैं कि जॉन स्टुअर्ट मिल ने व्यक्ति के कार्यों को दो भागों में विभाजित किया है। एक वह स्व विषयक कार्य है, वहीं दूसरी ओर पर विषय कार्य हैं। जे एस मिल का मानना है कि राज्य व्यक्ति के जो स्व विषय कार्य हैं, सेल्फ रिगार्डिंग एक्शन है, उन पर किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप ना करें, जबकि वह पर विषय कार्यों में हस्तक्षेप कर सकता है। यानी कि इसका सही विकल्प जॉन स्टुअर्ट मिल है। अगला प्रश्न है, मानवीय चेतना का आधार तत्व स्वतंत्रता है। स्वतंत्रता में अधिकार निहित होते हैं, अधिकार राज्य की मांग करते हैं। यह कथन किस विचारक का है? इसके विकल्प हैं Hegel, Plato, Laski, T H Green. यह प्रसिद्ध कथन टी एच ग्रीन का है। ग्रीन एक आदर्शवादी हैं और उनका मानना है कि जो मानवीय चेतना है उसके आधार में स्वतंत्रता है और स्वतंत्रताओं के लिए हमें अधिकार की आवश्यकता होती है और अधिकार राज्य की मांग करते हैं। यानी कि आदर्शवादी विचारक टी एच ग्रीन ने ये बात की है। अगला प्रश्न है, किस राज्य, किस विचारक ने नागरिक समाज में आधिपत्य यानी कि हेजेमनी को जोड़ा है? इसके विकल्प हैं Karl Marx, John Locke, Gramsci, Lenin. Antonio Gramsci ने नागरिक समाज में आधिपत्य यानी कि हेजेमनी को जोड़ा है, यानी कि यहाँ पर विकल्प ग सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विचारक ने स्वतंत्रता के सकारात्मक और नकारात्मक रूप को परिभाषित किया है? इसके विकल्प हैं J S Mill, Lenin, C B Macpherson, Isaiah Berlin. Isaiah Berlin एक ऐसे विचारक हैं जिन्होंने स्वतंत्रता को सकारात्मक और नकारात्मक रूप में परिभाषित किया है। अगला प्रश्न है, व्यक्ति की स्वतंत्रता के संबंध में निम्नलिखित में से किसने बलात् स्वतंत्र होने की उक्ति प्रयुक्त की है? यानी कि वह कौन सा विचारक है जिसने बलात् स्वतंत्र होने पर जोर दिया? इसके विकल्प हैं T H Green, John Locke, Rousseau, Hegel. यह प्रसिद्ध उक्ति रूसो की है। रूसो ने कहा, हम लोगों को स्वतंत्र होने के लिए बाध्य कर देंगे।
अगला प्रश्न है, किसने गुटनिरपेक्षता की आलोचना एक स्वार्थी नीति के रूप में की? यानी कि वह कौन सा विचारक है जो शीत युद्ध के दौरान चले गुटनिरपेक्ष आंदोलन को एक स्वार्थी नीति के रूप में बताता है? इसके विकल्प हैं निक्सन, मार्गेंथाउ, डेविड ईस्टन, श्वार्ज़नबर्जर। यह कथन श्वार्ज़नबर्जर बर्जर का है। वे मानते हैं कि गुटनिरपेक्षता की नीति स्वार्थ पर आधारित है। हम जानते हैं कि शीत युद्ध के दौरान जो एशिया, अफ्रीका के देश थे, उन्होंने दोनों ही गुटों से दूर रहकर गुटनिरपेक्ष आंदोलन को चलाया था और अपने हितों के आधार पर अपनी विदेश नीति को संचालित किया था। अगला प्रश्न है, मैं जनतंत्र से घृणा करता हूं क्योंकि मुझे स्वतंत्रता से प्रेम है, यह कथन किस विचारधारा से संबंधित है? इसके विकल्प हैं उदारवादी, अराजकतावादी, मार्क्सवादी, समाजवादी। यह कथन अराजकतावादियों का है। अराजकतावादी जनतंत्र से घृणा करते हैं और स्वतंत्रता से प्रेम करते हैं। अराजकतावादी राज्य को अनावश्यक बुराई मानते हैं, अर्थात ये राज्य का विरोध करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सही नहीं है? यहाँ पर दार्शनिकों के नाम और उनसे संबंधित विधि लिखी है। पहला है अरस्तु तुलनात्मक पद्धति, हीगल आदर्शवाद, मार्क्स ऐतिहासिक भौतिक भौतिकवाद, प्लेटो आगमनात्मक पद्धति। जब हम पहले कथन को देखते हैं तो अरस्तु ने एक सौ अट्ठावन देशों के संविधान का अध्ययन किया और उन्होंने तुलनात्मक पद्धति के आधार पर संविधानों को समझाया। वहीं हीगल आदर्शवादी विचारक हैं। मार्क्स ने ऐतिहासिक भौतिकवाद के सिद्धांत पर अपना कार्य किया। जब हम प्लेटो की बात करते हैं तो प्लेटो ने निगमनात्मक पद्धति दी थी। यहाँ पर विकल्प घ गलत है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अनुसार राज्यपाल को जानकारी देना मुख्यमंत्री का है। यहाँ पर रिक्त स्थान दिया है, उसे भरना है। इसके विकल्प हैं कर्तव्य है, अधिकार है, मजबूरी है, शक्ति है। जब हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ को देखते हैं तो उसमें लिखा है कि राज्यपाल को जानकारी देना मुख्यमंत्री का कर्तव्य है। यहाँ पर विकल्प को सही है। अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में आसियान की स्थापना के समय कौन सा देश उसका सदस्य नहीं था? यानी कि 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को जब आसियान की स्थापना हुई थी तो उसके पांच संस्थापक सदस्य थे, उनमें से कौन सा देश इसमें नहीं था, हमें उसका चयन करना है। इसके विकल्प हैं इंडोनेशिया, सिंगापुर, फिलीपींस, लाओस। जब हम उसके संस्थापक देखो देशों को देखते हैं तो उसमें इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर और थाईलैंड थे, लेकिन उसमें लाओस नहीं था। बाद में उसके जो पांच सदस्य जोड़े गए थे उनमें लाओस था। यानी कि यहाँ पर विकल्प घ सही नहीं है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से किसके सिद्धांत को स्वामित्व व्यक्तिवाद का सिद्धांत कहा जाता है? यानी कि वह कौन सा विचारक है जिसके व्यक्तिवाद को स्वामित्व व्यक्तित्ववाद कहा जाता है? इसके विकल्प हैं Rousseau, Hobbes, John Locke, Machiavelli. John Locke के जो व्यक्तित्व संबंधित विचार हैं उन्हें स्वामित्व व्यक्तिवाद कहा जाता है। अगला प्रश्न है, क्रांतियों को इतिहास का इंजन किसने बताया? यानी कि वह कौन सा विचारक है जो क्रांतियों यानी कि रिवॉल्यूशन को इतिहास का इंजन बताता है? इसके विकल्प हैं लेनिन, कार्ल मार्क्स, अरस्तु, माओ। यह कथन कार्ल मार्क्स का है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सही नहीं है? इसके विकल्प हैं रूसी क्रांति 1927, रक्तहीन क्रांति 1688, चीन की क्रांति उन्नीस सौ उनपचास, अमेरिकी क्रांति 1776। जब हम अमेरिकी क्रांति को देखते हैं वह 1776 में हुई। चीन की क्रांति माओ के नेतृत्व में उन्नीस सौ उनपचास में हुई। रक्तहीन क्रांति या जिसे हम गौरवपूर्ण क्रांति कहते हैं वह 1688 में इंग्लैंड में हुई थी। रूसी क्रांति जिसे हम बोल्शेविक क्रांति भी कहते हैं वह वर्ष 1917 में हुई थी। यानी कि विकल्प जो क है वह गलत है। अगला प्रश्न है, आत्मसम्मान आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया? इसके विकल्प हैं ज्योतिबा फुले, ई बी रामास्वामी पेरियार, भीमराव अंबेडकर, पंडिता रमाबाई। आत्मसम्मान आंदोलन दक्षिण भारत में चला। यह ई बी रामास्वामी पेरियार ने चलाया था। वर्ष 1925 में प्रारंभ किया गया यह आंदोलन मुख्य रूप से समाज की जो पिछड़ी जातियों हैं उनके आत्मसम्मान के लिए लड़ना था। यानी कि यहाँ पर विकल्प को ई बी रामास्वामी पेरियार सही है। अगला प्रश्न है, मेरी वुलस्टोनक्राफ्ट किस विचारधारा से संबंधित हैं? इसके विकल्प हैं आदर्शवादी, अराजकतावादी, नारीवादी, उदारवादी। मेरी वुलस्टोनक्राफ्ट का संबंध नारीवादी विचारधारा से है। यहाँ पर विकल्प ग सही है। अगला प्रश्न है, यूरोपीय संघ ने किस संधि से यूरोपीय समुदाय का स्थान लिया था? यानी कि इस कथन, इस प्रश्न को हम इस रूप में देख सकते हैं कि कब यूरोपीय समुदाय यूरोपीय संघ बना। हमें उस संधि को का पता करना है। इसके विकल्प हैं वर्साय संधि, रोम की संधि, मास्ट्रिच संधि, वेस्टफेलिया की संधि। वर्ष उन्नीस सौ बयानबे में मास्ट्रिच संधि हुई थी, जिसके तहत यूरोपीय समुदाय को यूरोपीय संघ में बदला था। यूरोपीय संघ वर्ष उन्नीस सौ बयानबे में मास्ट्रिच संधि से बना था। यानी कि विकल्प ग सही है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस एक ने उदारवादी लोकतंत्र की विश्वव्यापी विजय को इतिहास के अंत के रूप में वर्णित किया? इसके विकल्प हैं Samir Amin, S P Huntington, David Held, Francis Fukuyama. वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में जब सोवियत संघ का विघटन हुआ तो उसके बाद विश्व में उदारवादी लोकतंत्र की विजय मानी गई और इसे इतिहास के अंत के रूप में वर्णित किया गया। यहाँ पर जो प्रसिद्ध लेखक फ्रांसिस फुकुयामा है, उन्होंने कहा था कि उदारवादी लोकतंत्र की विश्वव्यापी विजय से इतिहास के अंत को उन्होंने दर्शाया था, एंड ऑफ हिस्ट्री, यानी कि यहाँ पर विकल्प घ सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश में आरंभिक व लोकमत संग्रह जैसी विधियों का प्रचलन है? यानी कि वह कौन सा देश है जहां पर आरंभिक और लोकमत संग्रह की विधि अपनाई जाती है? इसके विकल्प हैं अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, भारत, स्विट्जरलैंड। हम जानते हैं स्विट्जरलैंड में प्रत्यक्ष लोकतंत्र देखने को मिलता है और यहाँ पर लोकतंत्र को बनाए रखने के लिए आरंभिक और लोकमत संग्रह या जिसे हम जनमत संग्रह कहते हैं की विधियों को अपनाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में पंथ निरपेक्षता, न्याय, स्वतंत्रता, राष्ट्र की एकता और अखंडता कहाँ पर वर्णित है? यानी कि भारतीय संविधान में वह कौन सा भाग या कौन सा स्थान है जहां पर पंथ निरपेक्षता, न्याय, स्वतंत्रता, राष्ट्र की एकता और अखंडता वर्णित है? इसके विकल्प हैं मौलिक अधिकार में, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, मौलिक कर्तव्य में, संविधान की प्रस्तावना में। ये सभी शब्द संविधान की प्रस्तावना में हैं। अगला प्रश्न है, राज्यपाल के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? इसके विकल्प हैं, वह विधानसभा भंग कर सकता है, वह अध्यादेश जारी कर सकता है, वह विधानसभा में सदस्यों को मनोनीत करता कर सकता है, वह राज्य लोक सेवा आयोग को बर्खास्त कर सकता है। यहाँ पर जो पहला कथन है वह विधानसभा को भंग कर सकता है, यह सही है। मुख्यमंत्री के कहने पर वह विधानसभा को भंग कर सकता है। दूसरा, वह अध्यादेश जारी कर सकता है, अनुच्छेद 213 के तहत उसे अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। ग, वह विधानसभा के सदस्यों को मनोनीत कर सकता है, यह भी कथन सही है। लेकिन घ, वह राज्य लोक सेवा आयोग को बर्खास्त कर सकता है, यह सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सही है? इसके विकल्प हैं, पहला है राज्य वर्ग की अभिव्यक्ति है, कार्ल मार्क्स राज्य समुदायों का समुदाय है, लास्की राज्य संगठनात्मक हिंसा का प्रतिनिधित्व करता है, एम के गांधी।
घ विकल्प है, उपरोक्त सभी कथन सही हैं। यहाँ पर जो पहला कथन है कि राज्य वर्ग की अभिव्यक्ति है, वह कार्ल मार्क्स का है। कार्ल मार्क्स वर्ग संघर्ष की बात करता है, वहीं लास्की बहुलवादी है जो राज्य को समुदायों का समुदाय मानता है। जब हम महात्मा गांधी को पढ़ते हैं, महात्मा गांधी ने राज्य को संगठन संगठनात्मक हिंसा का प्रतिनिधित्व करने वाला बताया है, यानी कि विकल्प घ उपरोक्त सभी कथन सही है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की बारहवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से कौन से कार्य शामिल नहीं है? इसके विकल्प हैं जन्म मृत्यु का पंजीकरण, शिक्षण संस्थाओं की संबद्धता, अग्निशमन सेवाएं, भू उपयोग नियमन एवं भवन निर्माण। भारतीय संविधान की जो बारहवीं अनुसूची है उसमें नगर पालिकाओं से संबंधित कानून है, नगर निगम से उसमें आते हैं। यहाँ पर उन्हें 18 विषयों पर कानून बनाने के लिए दिए गए हैं, जिसमें जन्म मृत्यु पंजीकरण, अग्निशमन सेवाएं, भू उपयोग नियमन और भवन निर्माण से संबंधित कार्य किए जाते हैं, लेकिन शिक्षण संस्थाओं की संबद्धता उसमें शामिल नहीं है। यहाँ पर विकल्प ख बारहवीं अनुसूची का विषय नहीं है। अगला प्रश्न है, विशिष्ट वर्ग के संचरण यानी कि सर्कुलेशन ऑफ एलिट्स की अवधारणा का सिद्धांत किसने दिया है? इसके विकल्प हैं रॉबर्ट मिशेल्स, मॉस्का, पैरेटो, शुम्पीटर। विशिष्ट वर्ग के संचरण यानी कि सर्कुलेशन ऑफ एलिट्स की अवधारणा पैरेटो के द्वारा दी गई है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 में वर्णित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला है, राष्ट्रपति को संसद की विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति है। दूसरा, इस अनुच्छेद के अधीन प्रख्यापित आदेश का वही बल और प्रभाव होगा जो संसद के अधिनियम का होता है। तीसरा है, ऐसा अध्यादेश राष्ट्रपति द्वारा किसी भी समय वापस लिया जा सकेगा। घ विकल्प है, उपरोक्त सभी कथन सही हैं। जब हम भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है कि संसद की विश्रांति काल में राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, यह उसकी शक्ति है। दूसरा, इस अनुच्छेद की शक्ति वही होगी जो संसद के अधिनियम की होगी। तीसरा, ऐसा अध्यादेश राष्ट्रपति कभी भी वापस ले सकता है, यानी कि यहाँ पर सभी कथन सही है, विकल्प घ सही है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 103 के अनुसार संसद सदस्यों की अयोग्यता से संबंधित प्रश्नों पर विनिश्चय कौन करता है? इसके विकल्प हैं निर्वाचन आयोग, सर्वोच्च न्यायालय, लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति। इसका सही उत्तर है राष्ट्रपति। यदि संसद की किसी भी सदन का सदस्य अनुच्छेद 102 के खंड 1 के तहत अयोग्य होता है तो उसके अयोग्यता से संबंधित जो अंतिम निर्णय लिया जाएगा वह राष्ट्रपति के द्वारा लिया जाएगा। यहाँ पर विकल्प घ सही है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन लोकतंत्र के अभिजनवादी सिद्धांत से संबंधित नहीं है? यानी कि वह कौन सा विचारक है जो कि इलिट थ्योरी से संबंधित नहीं है? इसके विकल्प हैं मिसेल्स, पेरेटो, मैकफरसन, मोस्का। इसका सही उत्तर है मैकफरसन। मोस्का, पेरेटो, मिसेल्स ये सभी अभिजनवादी सिद्धांत से संबंधित विचारक हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हेनरी जे हाइड एक्ट से संबंधित हैं? इसके विकल्प हैं भारत चीन सीमा समझौता, भारत बांग्लादेश सीमा व्यापार समझौता, भारत अमेरिका नागरिक परमाणु समझौता, भारत रूस सामरिक समझौता। इसका सही उत्तर है भारत अमेरिका नागरिक परमाणु समझौता, जो कि वर्ष 2005 में हुआ था। इसे हम हेनरी जे हाइड समझौता भी कहते हैं। हेनरी जे हाइड संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच शांतिपूर्ण परमाणु ऊर्जा सहयोग अधिनियम से संबंधित है। यह एक्ट दोनों देशों के बीच में नागरिक परमाणु समझौता के लिए हुआ था। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश काल में सर्वप्रथम मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था संसद के किस कानून के अंतर्गत दी गई? इसके विकल्प हैं भारतीय परिषद विधेयक अठारह भारत सरकार विधेयक 1919, भारत सरकार विधेयक 1909, भारत सरकार विधेयक 1935। हम जानते हैं कि वर्ष 1909 में जो भारत सरकार विधेयक आया था उसमें मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई थी, यानी कि यहाँ पर विकल्प ग सही है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ की सामान्य सभा में शांति के लिए एकता प्रस्ताव किस संदर्भ में था? इसके विकल्प हैं बर्लिन संकट, कोरियन संकट, वियतनाम संकट, श्वेत संकट। इसका सही उत्तर है कोरिया संकट या कोरियन संकट। कोरिया युद्ध हुआ था 1950 से तिरपन में। वहीं पर संयुक्त राष्ट्र संघ की जो सामान्य सभा थी उसने शांति के लिए एकता प्रस्ताव लेकर वो आई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सही है? प्रस्ताव का सुझाव देना, पहल, उम्मीदवार को वापस बुलाना, वापस बुलाना और जनता का आदेश, जनमत संग्रह, उपरोक्त सभी कथन सही हैं। ये तीनों ही विधियां प्रत्यक्ष लोकतंत्र से संबंधित हैं और ये विधियां स्विट्जरलैंड में चलती हैं। पहल यानी कि किसी प्रस्ताव का सुझाव देना, जिसे हम इनिशिएटिव बोलते हैं। दूसरा, वापस बुलाना यानी कि रिकॉल करना। जब कोई चुना गया उम्मीदवार अपनी जनता के लिए सही काम नहीं कर रहा है तो जनता को उसे रिकॉल करने का अधिकार दिया है। तीसरा, जनमत संग्रह यानी कि किसी कानून को लेकर जनता से पूछना कि वह कानून सही है या गलत है, जिसे हम रेफरेंडम बोलते हैं, वह जनता का आदेश कहलाता है। ये तीनों ही विधियां प्रत्यक्ष लोकतंत्र से संबंधित हैं और स्विट्जरलैंड में चलती हैं।
अगला प्रश्न है, आमंड के दबाव समूह के वर्गीकरण में निम्नांकित में से क्या सम्मिलित नहीं है? इसके विकल्प हैं समुदायात्मक समूह, असमुदायात्मक समूह, अप्रतिमानी समूह, सुरक्षात्मक समूह। जब हम आमंड के दबाव समूह को पढ़ते हैं तो आमंड ने चार प्रकार के समूह बताए हैं, जिनमें वह समुदायात्मक समूह, असमुदायात्मक असमुदायात्मक समूह, संस्थात्मक समूह और अप्रतिमानी समूह, चार समूहों को की व्याख्या करता है, लेकिन वह सुरक्षात्मक समूह की बात नहीं करता है। यहाँ पर विकल्प घ सही नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश में द्विदलीय व्यवस्था पाई जाती है? इसके विकल्प हैं अमेरिका, भारत, नेपाल, फ्रांस। भारत, नेपाल और फ्रांस सभी देशों में बहुदलीय व्यवस्था पाई जाती है, लेकिन अमेरिका में द्विदलीय व्यवस्था है। अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी दो मेन पार्टियाँ हैं और वहाँ पर जो सत्ता परिवर्तित होती है वो एक दूसरे में ही होती है, किसी अन्य दल को वहाँ पर सत्ता में बैठने का मौका नहीं मिलता है। अगला प्रश्न है, राजनीतिक गठबंधन सिद्धांत में किसने आकार नियम को महत्व दिया? इसके विकल्प हैं Lucian Pye, Huntington, William Riker, Gabriel Almond. राजनीतिक गठबंधन सिद्धांत में विलियम राइकर ने आकार नियम को दिया था, यानी कि यहाँ पर विकल्प ग सही है। अगला प्रश्न है, दबाव समूहों का मुख्य उद्देश्य होता है, पहला है चुनाव लड़ना, दूसरा भाषण लेकर सत्ता को बदलना, तीसरा है सत्ता प्राप्त कर समाज कल्याण के कार्य करना, तीसरा है चौथा विकल्प है शासन से बाहर रहकर सार्वजनिक नीति और शासन को प्रभावित करना। हम जानते हैं कि दबाव समूह चुनाव नहीं लड़ते हैं और भाषण को देकर वे सत्ता को भी नहीं बदलते हैं, उन्हें समाज कल्याण से भी कोई लेना देना नहीं है। वे शासन से बाहर रहकर सार्वजनिक नीति और शासन को प्रभावित करते हैं, यानी कि यहाँ पर विकल्प ग सही है। दबाव समूह का चुनाव से कोई लेना देना नहीं है, भाषण देकर वे सत्ता में किसी भी तरह का बदलाव नहीं चाहते हैं और समाज कल्याण के कार्यों से उन्हें कोई लेना देना नहीं होता है, वो अपने हितों के लिए काम करते हैं। इसलिए विकल्प घ शासन से बाहर रहकर सार्वजनिक नीति और शासन को प्रभावित करना, यही दबाव समूह का मुख्य उद्देश्य होता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विचारक महिलाओं को पुरुषों की अपेक्षा निम्नतर नहीं मानता? यानी कि वह कौन सा विचारक है जो महिला और पुरुषों को एक समान मानता है? ये इसके विकल्प हैं अरस्तु, जे जे रूसो, मनु, जे एस मिल। जब हम अरस्तु को पढ़ते हैं तो अरस्तु ने दास प्रथा पर आधारित समाज को सही बताया, वह महिलाओं को और दासों को नागरिक नहीं मानता है, इसलिए अरस्तु कभी भी महिला पुरुष के समानता की बात नहीं करता है। जे जे रूसो ने भी महिलाओं के लिए बहुत ज्यादा अधिकार नहीं दे रखे हैं। वहीं मनु ने भी किसी भी प्रकार से महिला अधिकारों की बात नहीं की है, लेकिन जब जे एस मिल की बात करते हैं तो जॉन स्टुअर्ट मिल ने महिलाओं के मताधिकार को लेकर और महिलाओं की स्थिति में सुधारने के लिए व्यापक प्रयास के सुझाव दिए हैं। अगला प्रश्न है, किस विचारक का यह मत है कि हम राज्य में रहते हैं, राज्य में चलते हैं और राज्य में ही हमारा अस्तित्व है, यानी कि वह कौन सी विचारधारा है जो राज्य को बहुत अधिक महत्व देती है और राज्य को ही सब कुछ मानती है। इसके विकल्प हैं गांधीवादी, उदारवादी, समाजवादी, सर्वाधिकारवादी। यह कथन सर्वाधिकारवादियों का है, वह राज्य को ही सब कुछ मानते हैं। अगला प्रश्न है, राजनीतिक सिद्धांत में किस विचारक ने तीन तत्वों, तथ्यात्मक, कारणात्मक और मूल्यात्मक यानी कि फैक्चुअल, कैजुअल एंड वैल्यूएशनल की चर्चा की है? इसके विकल्प हैं Karl Marx, Karl Popper, Sabine, David Easton. राजनीतिक सिद्धांत में जो सेबाइन है, सेबाइन ने फैक्चुअल, कैजुअल और वैल्यूएशनल की चर्चा की है, यानी कि इसका विकल्प ग सही है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में खेल सिद्धांत की प्रेरणा कौन है? यानी कि जो गेम थ्योरी है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की, उसका संबंध किन विचारकों से है? इसके विकल्प हैं आमंड और पावेल, मार्गेंथाउ एवं वाल्टर्स, एडम स्मिथ और वुड्रो विल्सन, न्यूमन और मार्गेंस्टर्न। न्यूमन और मार्गेंस्टर्न ऐसे विचारक हैं जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में खेल सिद्धांत के प्रणेता हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित चिंतकों में से कौन असमानता का समर्थन करता है? इसके विकल्प हैं प्लेटो, लास्की, अरस्तु, रूसो। यहाँ पर जो अरस्तु हैं, अरस्तु असमानता का समर्थन करते हैं क्योंकि उनका मानना है कि जो दास हैं, जो महिलाएं हैं, वे अन्य नागरिकों की तरह नहीं है, वह इन्हें नागरिकता देने के पक्ष में नहीं होता है, इसलिए वह असमानता का समर्थन करता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अधिकांश भाग संशोधित किया जा सकता है। यहाँ पर टाइपिंग की मिस्टेक है। पहला है राज्यों की सहमति से संसद के द्वारा, दूसरा है अकेले संसद के द्वारा, तीसरा है राज्यों की व्यवस्थापिका के द्वारा, घ है अकेले राष्ट्रपति के द्वारा। हम जानते हैं कि भारतीय संविधान में तीन प्रकार से संशोधन किए जा सकते हैं, जिसमें साधारण बहुमत से, जो कि लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा किया जाता है, वहीं विशेष बहुमत से, वह भी लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा किया जाता है, और तीसरा संशोधन दोनों सदनों और आधे से अधिक राज्यों की सहमति से होता है। लेकिन अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत विशेष बहुमत और आधे से अधिक राज्यों की सहमति के आधार पर संशोधन किया जाता है। भारतीय संविधान में जो अधिकांश संशोधन किए गए हैं वो अकेले संसद के द्वारा होते हैं। उनमें बहुत कम संशोधन ऐसे हैं जिनमें राज्यों की आवश्यकता पड़ती है, यानी कि वो अपने आप में जटिल संशोधन है, कठोर संशोधन है। इसलिए यहाँ पर जो विकल्प ख है अकेले संसद के द्वारा, इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय के किस वाद में यह कहा था कि संसद को संविधान के भाग तीन यानी कि मौलिक अधिकार में संविधान संशोधन का अधिकार नहीं है? इसके विकल्प हैं शंकरी प्रसादवाद, केशवानंद भारतीवाद, गोलकनाथवाद, मेनका गांधी वाद। इसका सही उत्तर है गोलकनाथवाद। गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य का मुकदमा जब सर्वोच्च न्यायालय में आया था तो 11 न्यायाधीशों की पीठ ने इसका फैसला सुनाया था और संसद को मौलिक अधिकारों में संसद संशोधन करने पर रोक लगाई थी। यानी कि यह कहा गया कि संसद मौलिक अधिकारों में किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं कर सकती है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विचारधारा यह मानती है कि अस्पष्ट होना अप्रासंगिक होने से बेहतर है? इसके विकल्प हैं व्यवहारवाद, संरचनावाद, उत्तर व्यवहारवाद, उत्तर संरचनावाद। इसका सही उत्तर है उत्तर व्यवहारवाद, यानी कि जो पोस्ट बिहेवियरलिज्म है वह यह मानता है कि अस्पष्ट होना अप्रासंगिक होने से बेहतर है। हम जानते हैं कि उत्तर व्यवहारवाद क्रेडो ऑफ रिलीवेंस पर जोर देता है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की वुडरो विल्सन पीठ पर सर्वप्रथम किसकी नियुक्ति हुई थी? इसके विकल्प हैं Norman Angell, Alfred Zimmermann, David Davis, Morgenthau. इसका सही उत्तर है अल्फ्रेड जेमरून। वर्ष 1919 में जब अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की वुडरो विल्सन पीठ की स्थापना हुई थी तो इसमें जो पहले चेयरमैन थे वो अल्फ्रेड जेमरून थे। अगला प्रश्न है, निर्भरता सिद्धांत जिसे हम डिपेंडेंसी थ्योरी कहते हैं के अध्ययन का आधारभूत मॉडल क्या है? इसके विकल्प हैं विश्व व्यवस्था मॉडल, केंद्र परिधि मॉडल, रचनावादी मॉडल, आगत निर्गत मॉडल। इसका सही उत्तर है केंद्र परिधि मॉडल। जो डिपेंडेंसी थ्योरी है वह केंद्र परिधि मॉडल पर आधारित है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन भारत की विदेश नीति का सिद्धांत है? इसके विकल्प हैं लौह आवरण, सैन्य संधियां, अलगाववाद, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है उपरोक्त में से कोई नहीं। भारत की जो विदेश नीति है वह गुटनिरपेक्षता की नीति है, साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद का विरोध है, पंचशील के सिद्धांतों पर अपने राष्ट्रीय हितों को साधने की नीति है। आज के इस प्रश्न पत्र पर हमने 50 प्रश्नों का अध्ययन किया। आप इसी तरह से हमारे चैनल पर बने रहें। हम आगे भी अन्य प्रश्न पत्रों का अध्ययन करेंगे। प्रश्न पत्र में टाइपिंग से संबंधित अगर कोई त्रुटि होती है तो उसे इग्नोर करें और उसे हम सही करने का प्रयास कर रहे हैं। आगे भी हम इसी तरह से अन्य पेपरों का अध्ययन करेंगे। आज के प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।